इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आप लोगी बहुत पेशेंस दिखा रहे हैं अभी पाश मुनट पहले से इसके लिए बहुत धन्यवाद अच्छा मैं ये पूछना जादी हूँ आजादी क्या दिवस पे जी आजादी का मतलब क्या होता एक लड़की के लिए लड़की के लिए आजादी का क्या मतलब है मेरी कजर में लड़की के लिए आजादी का एक लड़ी मतलब है कि वो पूरी तरह से क्या हो जाए आज मुनिर्भर हो जाए आज मुनिर्भर इसनी हो जाए इसनी आजाद हो जाए कि वो क्या करे मार्केट में बिना किसी की इज कि अपनी मन पसंदी की ने खरिपाए है ना सफुराय जली जाए तो फिर्फीर बिना किसी की राज़त की अपने माईगे को सपोर्ट कर पाए अपने माता पिता का अंशिक सायों कर पाए वही लड़की क्या है आदाद है अभी आदाद ही मिलेगी कैसे महनसे ना यहां पर बह क्योंकि जिस दिन तुम लोग अपने माबाद की महननत और पैसो की गदर करोगे उसी दिन तुम लोग आगे पड़ पाओगे समझे अधिशन जब होते हैं यहां पर तुम लोग की हालत हम लोग देख से तुम लोग नहीं देख से ठीक है केबल लड़की का सुनतर लगना स मैंने इसे के लिए आप लोगों के लिए कविता लिखी है कि जब उसको आपसों रस्त भरो सिंदूर बने रस्त भरो सिंदूर बने रस्त हो भुद का जो देश के सम्मान में गे मतब सिंदूर जब भरना ही है लड़की को तो सबसे पहले वो किसका भरे खुद के रस्त का और क्या हो जो देश के सम्मान में गे रस्त भरो सिंदूर बने रस्त हो भुद का जो देश के सम्मान में गे मात्र भूमी की जो रक्षा कर सके उसमें ऐसी खार भी हो पायल दर्णो जिसमें खंकार भी हो और तुपायल पहाद उर्टेबरों की खुंकार भी हो आथे पर सजी हो गिंदी तो माटी का दिलक भी हो आँखों में हो काजर तो स्वाधिमान की जलक भी हो खते नियो पर रची हो महदी तो कलब एक खत्यार भी हो बनो अगर पारवती तुम तो देश के लिए काली का अफ्तार भी हो अगर सुन दरता ही है नारी जीवन का आधार तो उसमें तेश भक्ति का सोला शिंगार भी हो